इस वक्त और गिंती पहली शुरू हो जाएगी इस वक्त की इलेक्शन ब्रेकिंग इस वक्त की इलेक्शन ब्रेकिंग यही है कि यूपी की रफिटी सीम दिनिश्रमा ये कह रहे हैं कि भाई हिंसा की आशंका है हिंसा की आशंका है और इसके लिए यूपी सरकार पूरे तरीके से तैयार है देश का सबसे बड़ा सूबा साफ कर दिया गया है अगर उत्तरप्रदेश में हिंसा की कोशिश की जाती है तो सरकार चुप नहीं बैटेगी जो जरूरी होगा वो करेगी और आप जानते हैं ग्र अविशंकर परसाद का ये बड़ा बयान की विपक्ष के चोथे राओं के बाद ही विपक्ष की तरफ से हार माननी गई थी और ठीक रह एवी एम पर खोड़े जाने की पूरी तैयारी कर ली गई थी क्या कहा गया है पहले आप सुन लीजे ये बहुत ही आतिहासिक जीत अब कांटिंग शुरू है कांटिंग होने का इंजार करिए देश का एक एक नागरी के मानता है कि मोदी जी की अगवाई में देश वरक्षित है देश विक्सित होगा और उसी का प्रगटी करन इस मत करना में होगा अच्छा मत करना में होगा सर इवियम को लेकर तमाम तरह की बाते हो रहें तमाम तरह की चीजे करी गई यह बहुत ही शर्मिन्दी की भला अभियान है क्रिप्या करके देश के लोकतंत्र को कमजोर न करे चुनाओ होंगे चुनाओ आएंगे जाएंगे क्या कॉंग्रेस पा रही है चौते राउंड में जब हार टै हो गई तब यह शरू हुआ यह बहुत धूर भागिये पूर्ण है इसे मैं उन्जित मानता हूं कृप्या करके जंता के मतों का आदर करना सीक्ए एक ही और है जिस तरह से विहार में हुआ है पहले के पूरू केंद्री मंत्री उन्ह सबसे बड़े लोगतंत्र का परिणाम आ रहा है विशु का सबसे बड़ा चुनाव है सबसे पेंगा भी अमेरिका भी हमसे आधा ही खर्चा करता है बिलकुल बिलकुल और इस पे हम सभी लोगों को गर्भ है और जिस तरीके से कुछ पॉलिटिकल पार्टी देश की छबी को धुमिल करने की कोशिश कर रही है पहली बार ऐसा हुआ अधिती जी सचिन जी की लोग कह रहे हैं कि अगर हमारे परिणाम हमारे पक्ष में नहीं आए तो हम वाइलेंस करेंगे यह कहां लेके जा रहे हैं यह लोग लोगतंत को और जो पॉलिटिकल पार्टी इवी एम को इस तरह से क्वेशन करना चाह रहे हैं जो पॉलिटिकल पार्टी देश की छबी को धुमिल कर रही है उनको जंता का जवाब उकमल मिलेगा करने की है तो वेस्ट बेंगॉल में इस समय क्या ताजा अपडेट आप आम आप मोई दर्शकों को दे सकते हैं समय की जो सूई है घड़ी की जो सूई है तेजी से आगे बढ़ती है कुछ मिंटों का वक्त बात की काउंटिंग शुरू होने में जी अधित्य आपको बता दे जैसा कि आप बता भी रही थी थोड़ी देर पहले कि MHA के और से जितने भी राज्ये के DGPA उनको सतर किया गया है कि शायद कोई वाइलेंस हो सकता है लेकिन वाइलेंस को मद्दे नज़र रखते हुए पस्च्चिम मंगाल में कुल मिलाकर 280 कंपनी जो है वो Central Armed Paramilitary Force को तैनात किया गया है और ये सिर्फ EVM के Strong Room के Guarding के लिए Safe Guard के लिए ही नहीं या Counting Center पे तैनाती के लिए नहीं लेकिन Law and Order हाज से नहीं निकल जाए या situation नहीं बिगड़े इसलिए यहाँ पर हिंसा नहीं हो उसको मदे नज़र रखते हुए यहाँ पर 280 जो कंपनी है Central Armed Paramilitary Force की यहाँ पर तैनात की गई है एक और बात आपको बता दू क्योंकि बार-बार State Police पे जो आरोप लग रहा था Bias का तो चुराव आयो की और से यह कह दिया गया है कि जो भी counting centers है उसके बाहर ही State Police रहेगी अंदर सिर्फ और सिर्फ जो है वो Central Force की निगरानी में आज counting होगी पूजा मैता इस बड़े अपडेट के लिए बहुत बहुत शुक्रिया आपका हर तस्वीर देखिए पूजा का दौर जारी हम बार-बार सियासत के बक्ती काल का यहाँ पर जिक्र कर रहे हैं तमाम experts हमाई साथ लगातार बने हुए हर तस्वीर और हर खबर सबसे पहले आप तक पहुंचाने के साथ अब बादे के साथ और यह ग्लोबल गवरिज ब्रेक्स पार भी जा रही है अपर यह मैंसा है अब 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 अब